वेल्कम स्ट्रेंट्स जो हमारा चैप्टर है एन्हांस्मेंट इन फूड प्रोडक्शन उसका आज हम पार्ट 10 स्टार्ट करेंगे स्टार्ट करेंगे और अलग अलग चीजेंगे जैसे कि योगष्ट हो गया किर्ड हो गया चीज हो गया बटर मिल्क हो गया तो इसका ही हमने process नहीं देखा था वो हम देखते हैं so पहले देखते हैं curd का so curd देखते हैं Indian curd is prepared by inoculating milk with lactobacillus acidophilus it also checks growth of diseases causing microbes so strengths Indian curd कैसे बनता है Indian curd हम कौन से microbes का उस करेंगे lactobacillus acidophilus यह हम क्या करेंगे milk में add कर देंगे उसमें inoculate कर देंगे और फिर हमें क्या मिलेगा curd मिलेगा और जो यह bacteria है disease causing bacteria microbes को भी क्या करते हैं kill करते हैं और एक immune bacteria के तरह हमारे body में क्या करते हैं work करते हैं जो यह bacteria है lactobacillus acidophilus so Indian curd इस तरह सब prepared होते हैं जो जिसे हम दई बोलते हैं lactobacillus acidophilus को milk में अड़ किया जाता है फिर उससे ferment किया जाता है फिर हमें जाके curd मिलता है strands so इस तरह से curd को prepare किया जाता है strands अब हम देखते हैं कि yogurt को किस तरह से prepare किया जाता है butter milk को किस तरह से so second जो है yogurt strands it is produced by curdling milk with the help of stretto cocus thermophilus and lactobacillus bulgaricus so हमने curd बनाने के लिए strength lactobacillus का इस्तमाल किया तो यहाँ पर yogurt बनाने के लिए हम क्या use करेंगे strength streptococcus thermophilus यहाँ तो lactobacillus bulgaricus का हम यहाँ पर use करने वाले इन bacteria का हम यहाँ पर use करने वाले yogurt है yogurt है same curd होता है strength so इसमें आपको confuse होने की जरुवत नहीं यह भी दही जैसा ही होता है third है butter milk strength butter milk क्या है the acidulated liquid left after churning of butter from curd is called butter milk so strength simple है butter milk किसको बोलते है जो liquid छूट जाता है curd को निकालने के बाद या curd को महने के बाद strength क्या जो मंठा होता है जिसे हम मंठा बोलते है उसे ही हम butter milk बोलते है तो वो कैसे बनता है strength जब हम महा देते हैं क्या करते हैं दही को महा देते हैं strength सोड़ा सा पानी डालके या दही हम निकाल देते हैं strength जो भी वो acid containing liquid जो बचता है strength क्या होता acid containing liquid जो बचता है उसे ही हम क्या बलते हैं बटर मिल्क बोलते हैं स्ट्रेंट्स क्या बलते हैं बटर मिल्क बोलते हैं स्ट्रेंट्स क्या बलते हैं बटर मिल्क बोलते हैं स्ट्रेंट्स अब हम देखते हैं कि चीज का प्रोडक्शन किस तरह से होगा स्ट्रेंट्स देखते हैं सो स्टेंट जो हमारा फूर्थ प्रोड़क्ट था मिल्क से बना हुआ वो था चीज स्टेंट सो देखते हैं चीज कैसे बनता तो मिल्क इस कोगुलेटेड विद लेक्टिक ऐसे बैक्टेरिया एंड़ कर्ड फॉर्म्ड इस फिल्टर टू सेपरेट वेड़ सो क्या हो रहा है स्टेंट्स अब हम क्या करेंगे मिल्क को कोगुलेट कर देंगे मिल्क को कर्ड में चेंज कर देंगे लेक्टिक बैक्टेरिया का यूज करके लेक्टो बैसलस ऐसे असीडोफिलस का बैक्टेरिया का यूज करके और क्या करेंगे उसे फिल्टर कर देंगे स्टेंट्स हम उ उसमें से क्या किया हमने पानी को मिखा दिया जो कर्ड था सॉटिरेंस उसे बहुत दिनों तरफेंगे पता ही हुगा कि मोल क्या होता है एक फंगस होता है 늑स्ट्रेंट रखेंगे ताकि उसमें एक अच्छा फ्लेवर आ सका है इसे बहुत सारे टाइप के चीज मिलते हैं जिनका अलग-अलग टाइप के फंगस का इस्तमाल किया जाएगा अलग-अलग फ्लेवर देने के लिए अलग-अलग कलर देने के लिए स्टम्स आयोब आपको यह समझा को किस तर से चीज बनता है तो रॉकफोर्ट एंड कैममबर्ड चीज आर राइपेंड बाई ब्लू ग्रीन मोल्ड पैनिसिलिन रॉक्योफोर्टी एंड पैनिसिलिन कैमेंबर्टी रेक्सपेक्टिवली तो ज नाम है पैनलसिलिन कैमंबर्डी जो हम यूस करेंगे में ब्लूज ओडू स्टिरिंड रेक्टों ब्लू ववाइंड vit करेंगे तो लार्ज हो लिए स्विल्स चीज आरड डवलप्ट द्यू प्र्रोड़ प्रोडक्शन आंप आप शीयोटू वयाइप्रियम नोन तो प्र चीज में होते हैं छोटे छोटे फोल्स हो जाते हैं पोर्स हो जाते हैं इसलिए यह पोर्स होते हैं क्योंकि यह बैक्टिरिया क्या करते हैं सीओ grands करतें कौंसे बैक्टीरेटेंट्स प्रौप्य निया बैक्टेरिया शेयरमारी और हम रॉख फॉर्टॉर और गया जीज के लिए कौनसे ब्लु ग्रेन और चीज का इस्किमाल दूरिंग फर्मेंटेशन वराइटी और प्रोड़क्ट्स लाइक अल्काहॉलिक बिवरेजेस, और्गेनिक एसिड, विटामिन्स, ग्रोथ हॉर्मोन, इंजाइम्स, एंटिवर्टिक्स, एक्सेक्टरा अर्प्रोडूस्ट अब हम क्या करेंगे स्टूंट्स, माइक्रोब्स का रोल देखेंगे इंडस्ट्रियल फिल्ड में, मतलब इंडस्ट्रियस में माइक्रोब्स का क्या रोल होगा, प्रोड़क्ट्शन के लिए कुछ चीज को प्रोड्यूस करने में हम इंडस्ट्रियस में माइक्रोब्स का यूस करेंग, जैसे कि हो गया एलकोहॉलिक, प्यो करने वाले हैं और यही सब हम पढ़ेंगे कि microbes का क्या role है इन सब के productions में strengths सो आगे देखते हैं क्या है production on a industrial scale requires growing microbes in a very large vessels called fermenters so strengths industrial level पर अगर हमें कुछ productions करना है तो हमें large amount में microbes भी चाहिए और उन microbes को रखने के लिए large vessels भी चाहिए so उन vessels को हम बोलते हैं fermenters क्या बोलते हैं strengths? Fermenters बोलते हैं तो अगर हमें industrial level पर कुई काम करना है तो हमें large amount of microbes च quirky है और large amount of microbes को grow करने के लिए large amount of microbes को रखने के लिए हमें एक large vessel चाहिए large बरतन चाहिए जिसे हम बोलते हैं fermenters जिसमें हम क्या करेंगे? fermentation का process करेंगे the main function of fermenter is to provide a controlled environment for growth of microorganisms और a defined mixture of microorganisms to obtain a desired product, तो main function क्या होता है इस fermenter का, इस large vessel का main function क्या होता है, कि एक controlled environment एक complete temperature एक जो temperature चाहिए, उन्हें maintain temperature, maintain environment, maintain climate उन्हें उन microorganism को उन fermenter में मिलेगा, और एक proper amount में, वो microbes उसमें रहेंगे, और जिसके वज़े से हमें क्या मिलेगा, अपने मन चाहा products, जैसा हमें product चीव, वैसे हमें products मिल पाएगा, strengths, तो ये main का में fermenters का, तो large fermenters हम यूज़ करेंगे जिसमें large amount of microbes रहेंगे, और हमें अच्छा product मिलेगा, और मंचा product भी मिलेगा, और large amount में product क्या होगा, produce होगा, strengths, सो आगे देखते हैं, और क्या है सो हम देखेंगे, production of alcoholic beverages strengths, so start कर, beverage is a liquid used or prepared for drinking, example tea, coffee, beer, wine, which act as a stimulant, so beverages क्या होते है, strengths, पानी को छोड़के जो भी चीज़े आप पीते हैं, beverage मतलब क्या होता है, पानी को छोड़के जो भी चीज़े आप पीएंगे उसे हम beverage बोलते हैं, जैसे कि हो क्या tea, coffee, beer, wine, जो क्या stimulant की तरह काम करते हैं, आपको stimulus देते हैं, आपको signaling type देते हैं जैसे हमें tea से क्या होता है, नीद नहीं आती है, तो यह क्या एक type से stimulant है, wine, beer से क्या होगा strengths, नशा होता है, तो यह क्या एक type से stimulant strengths, alcoholic beverages are the product of alcoholic fermentation of specific substrate, तो alcoholic beverages कैसे बनाए जाते हैं, मतलब जो alcohol हो गया, tea tea को छोड़के मतलब wines, beer, whiskey, brandy जो भी है यह आपका क्या है, alcoholic beverages are strengths, so यह हम कैसे बनाते है detonation ? इनको हम क्या करते है, alcoholic fervent करते हैं, कुछ microbes का यउश करके जैसे कि fruit juices का यूज़ करेंगे हम और उन्हें क्या करेंगे, ferment करेंगे, क्या करेंगे ? इन्हेंик Ferment करेंगे और हम क्या करेंगे alcoholic beverages को बनाएंगे use of microbes in making alcoholic beverages is known since Vedic period 5,000 to 7,000 BC so strengths यहाँ पर alcoholic beverage बनाने का जो तरीका है microbes का यूज करके जो बनाने का तरीका है alcoholic beverages का वो हम बहुती पहले से यूज करके आ रहे है 5,000 to 7,000 BC से हम क्या करते आ रहे microbes का यूज करते आ रहे इन सब चीजों को प्रड्यूस करने में wines वगेरा प्रड्यूस करने में alcoholic beverages को प्रड्यूस करने में strengths microbes specially East have been used for a time immemorial for the production of beerage like wine, beer, whiskey, brandy और microbes जैसे की East हो गया strengths यह बहुती पहले से यूज होते जा रहे है इसका कोई time period अब तक fix पता नहीं चला है इसलिए रिखाया इं memorial strengths क्योंकि यह बहुती पहले से यूज होते आ रहा है यह beverages बनाने के लिए alcoholic beverages को बनाने के लिए जैसे की wine होके beer, whiskey, brandy और rums को बनाने के लिए for this purpose the East seromyces cerevaceae, saccharomyces cerevaceae का इस्तमाल किया जाता है strengths और इसका एक variant है जिसे हम बोलते हैं ellepsoides, saccharomyces ellepsoides जो इसका एक variant है strengths, commonly called brevars ist, brevars है एक scientist चाहा जो इसे find किया था strengths, saccharomyces ellepsoides को तो इसलिए उसे brevars ist भी कहा जाता है strengths, so for this purpose the East saccharomyces cerevaceae and saccharomyces ellepsoides is used for fermenting melted cereals and fruits juices to produce ethanol, so strengths यह microbes का इस्तमाल किया जाता है, saccharomyces cerevaceae और ellepsoides का, क्या करने में strengths हम किसे ferment करेंगे, हम cereals को मतलब जो भी आपके दाल हो गए, cereals हो गए आपके जो भी, वो और fruit juices को हम क्या करेंगे, उनको ferment करेंगे, और क्या produce करेंगे, ethanol को produce करेंगे, कौन-कौन से bacterias, कौन-कौन से yeast हमें यूज करने strengths, saccharomyces cerevaceae and saccharomyces ellepsoides का, जो एक इसी का variant है, saccharomyces का ही variant है, और क्या करेंगे हम, फिकी से ferment करेंगे, हम cereals को ferment करेंगे, और fruit juices को ferment करेंगे, alcoholic beverages को बनाने के लिए strengths, among the beverages, wine and beer are produced without distillation, whereas whiskey, brandy and rum are distilled beverages strengths, so, इन सब beverages में जो wines और beers होता है na strengths, वो distilled नहीं किया जाते हैं, अब distill मतलब क्या होता है, एकदम pure form strengths, distillation करना मतलब होता है, आपको pure form जैसे कि हम पहले water का distillation आपने process बढ़ा होगा, कि water का distillation करते हैं, जिसमें से हमें pure form of water मिलता है, ना हमें water में कोई minerals मिलेगा, ना हमें कोई salt मिलेगा, हमें सिर्फ एक pure form of water मिलेगा, H2O हमें सिर्फ pure form, उसी तरह से जो whiskey, brandy और rums होते हैं वो wine और beer के क्या होते हैं, distilled form होते हैं, मतलब हम wines और beer को क्या करेंगे, distillation process से process करेंगे, फिर हमें जो product मिलेगा, वो क्या होगा, वो हमारा whiskey होगा, brandy होगा, या तो rum होगा, इसलिए आपने देखा होगा कि whiskey और brandy जो rum होते हैं, वो बहुत महेंगे मिलते हैं, क्योंकि distillation process से इन्हें निखाला जाते हैं, इन्हें pure form of wine होते हैं, और pure form of beers होते हैं, strands, tubular tower fermenter is used for large scale production of alcohol, तो ये small scale में अगर आपको produce करना है, तो कोई बात नहीं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर आपको अगर large scale में इसे produce करना है, तो आपको fermenter use करना पड़ेगा, fermenter towers use करने पड़ेंगे, strands, alcohol के products बनाने के लिए, alcoholic beerages बनाने के लिए, तो वो भी देखते हैं कि वो tower होता कैसा है, fermenter tower है क्या, तो वो भी हम आगे देखते हैं क्या है, several traditional drinks and foods are also made through fermentation by, तो कुछ traditional drinks भी होते हैं, strands, मतलब अपने एक जगे की, अपने एक ड्रिंक रहेगी, strands, वही जगे पर, समझो कुछ places हैं, strands, इंडिया में, जहां पर उसी जगा की drinks, यूज की जाती है, बाहर की drinks नहीं यूज की जाती है, तो ऐसे भी कुछ traditional जगे होते हैं, जहां पर traditional drinks पी जाती हैं, और कुछ food भी ऐसे होते हैं, जो east के fermentation से बनाये जाते हैं, तो ट्रेडिशनल ड्रिंक ऑफ कोस्टल रिजन इन साउथ इंडिया इस मेड़ बाई फर्मेंटिंग शुगर सैप, एक्स्ट्रेक्टेट फ्रॉम पाल्ट्री एंड कोकनट पाम, कोकनट ट्री से हम जम्हा करते हों, मतके लगाय जाते हैं उपर और उनका जो स्ट्रेंट की यह यूज करके, जिसे हम ताडी बोलते हैं हिंदी में क्या बोलते हैं ताडी बोलते हैं और वो भी as a alcoholic drink यूज किया जाता है तो गोवा में भी उनका एक traditional drink है जिसे हम बोलते हैं तो फैनी कैसे बना जाता है आपने अगर cashew nut काजू का जाड़ देखा होगा तो cashew nut होता है उपर cashew होगा और नीचे काजू रहता है जोटा सा श्ट्वेंट्स सो जो कैश्यू होता है फल होता है उसे हम क्या करते हैं उसे हम फर्मेंट करते हैं और उसे फर्मेंट करके हम क्या बनाते हैं वाइन बनाते हैं जो गोवा में यूज करते हैं जिसे हम बोलते हैं फैनी क्या बोलते हैं फैनी बोलते हैं तो वो कैश्यू फ्रूट का यूज किय जा ढालई तरह ईशन यह संजाओं कुस तरह से बिवयरेच ëलकॉहरीक जाते हैं कि थ्रिंट्स यह देनि आगे करूंट सो आगे हम देखे हैं कि फर्मेंटर कईस्टर से विट्रठ करते हैं लार्ज अमांट अब विट्रिंश को बनाने के लिए हैっस आगे देखते हैं सो स्क्री Schwein पे दिखरा है वह है फर्मेंटर्परमेंटर टावर ठнойट जहाँ पर हमें लास्ट का प्रोड़क्त हमारा अल्कोहॉल मिलता है स्ट्रेंट्स यहां पर आपको heat exchanger pump दिख रहा है वो क्या करता है अंदर का जो environment अंदर का जो temperature है वो microbes के लिए as it is रखता है और जो आपको east moment दिख रहा है वो पूरे tower में क्या होगा जो microbes east saccharomyces cerevasia है वो क्या होगा वो पूरे tower में क्या होगा गुमते रहेंगे और यहां से क्या होगा नीचे से oxygen pass होते रहेगा air pass होते रहेगा और फिर जो substrate juices होगे fermenter में क्या किये जाएंगे इस fermenter में डाले जाएंगे और east क्या करेंगे इन्हें ferment करना start करेंगे तो जैसे जैसे oxygen अंदर जाएगा immersion investig का use करेंगे स्ट्रेंट्स फर्मेंटेशन करने में और क्या करेंगे कार्बन डाय ऐसा प्रोडक्ट हो क्या करेंगे रिलीज करने के ऊपर से और एथेनॉल भी बनाते जाएंगे साथ में एथेनॉल और कार्बन डाय अक्साइड क्या करेंगे बनाते जाएंगे और जो कार्बन डाय अक्स में जो क्या रहेगा सिंपल है स्टेंट्स के साथ हम क्या करेंगे सबस्ट्रेट को लेंगे जो हमारे juices होगे cereals के juices होगे fruits के juices ताकि जो yeast होगा वो उसे ferment करेगा और air का use करके हो क्या करेगा carbon dioxide बनाएगा और इस तरह से हमा हम alcoholic beverages को बनाते हैं alcoholic products कौन इस तरह से बनाया जाता है और जो whiskey, brandy और rum है हम उन्हें क्या करेंगे distilled करेंगे जो हमें product मिलेगा उसे हम distilled कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा? whiskey हो जाएगा, brandy हो जाएगा और rum हो जाएगा So I hope आपको यह ferment tower समझा होगा So strengths अब आगे चलते हैं So strengths आगे हम देखते हैं production of organic acids So start करते हैं strengths So strengths पहले हम समझते हैं क्यों organic acids होते क्या है? So organic acids simply आपको समझना है कि organic compound with acidic property क्या है strengths organic compound with acidic property मतलब ऐसा organic compound जिसमें acidic property होगी उसे हम क्या बोलेंगे? Organic acids बोलेंगे, क्या बोलेंगे strengths? Organic acids बोलेंगे So देखते हैं कि microbes का क्या role है हमारे organic acid productions में आपको हमारा aim नहीं बुलना है हमारा aim है strengths enhancement in food production हमारे food productions को कैसे हम increase करेंगे तो यहाँ पे हम microbes का use कर रहे हैं strengths हमारे food productions को बढ़ाने के लिए है Organic acids को produce करेंगे microbes are also used for the commercial and industrial productions of certain organic acids So microbes का भी एक बड़ा रोल है हमारे industrial field में हमारे commercial field में Organic acids को produce करने के लिए क्या करने के लिए students Organic acids को produce करने तो जिस तरह से alcoholic beverages को हम ने produce किया East का use करके उसी तरह से हम कुछ microbes का use करके Organic acids को भी बनाएंगे Organic acids को भी हम क्या करेंगे Produce करेंगे strengths This compound can be produced directly from glucose That is gluconic acid Or formed as a end product from pyruvate और ethanol So strengths हम इसे directly कैसे produce कर सकते हैं Organic acids को या तो हम glucose को ferment करेंगे या तो directly हम pyruvates और ethanol को हम क्या करेंगे Ferment करेंगे Pyruvate मतलब होता है strengths Three carbon containing compound या तो हम ethanol को क्या करेंगे Ferment करेंगे ताकि हमें क्या मिल सके ताकि हमें कुछ organic acids मिल सके strengths So आगे देखते हैं So strengths यह कुछ organic acids है और यह कुछ microbes है जो microbes इन organic acids को produce करने में use किये जा रहे हैं जैसे कि यहाँ पर दिया है Citric acid जिसे हम aspergillus niger microbe यूज करके बनाएते हैं और glucanic acid को हम कैसे बनाते है strengths उसे भी हम aspergillus niger का यूज करके बनाते हैं मतलब दोनों ही acids को हम aspergillus niger का यूज करके बनाते हैं एक है fumaric acids जिसे हम rhizopus arisus यूज करके हम बनाएंगे और acetic acid जो आपका vinegar होता है उसे हम क्या करते हैं acetobacter acid microbe का use करके हम उसे बनाते तो यह सब microbe fermentation के लिए यूज होता है और fermentation का जो product होता है यह सब acids होते हैं यह सब organic acids क्या होते हैं हम क्या करेंगे कुछ pyruvates कुछ ethanol को क्या करेंगे हम ferment करेंगे और हम ही यह सब products मिलेंगे the organic acids are further used variously example citric acid is used in confectionery fumaric acid in resin as a wetting agent and gluconic acid in a medicine for a solubility of CA2 plus so strengths यह सब organic acids का use होता है इसलिए हम इसे produce कर रहे हैं so citric acid का use होता है confectionery में यूज़ लटा है confectionery ही क्या होता है confectionery मतलब होता है sweets या तो chocolates मतलब मिठाई के दुकानों पर हम क्या करते हैं citric acid का use करते है मिठाई को produce करने के लिए जो भी आपकी मिठाईयां होती है उनमें citric acids का इस्तमाल किया जाता है, so confectionery मतलब वही होता है, sweets or chocolate से related strengths, fumaric acid in resins as a wetting agent, so fumaric acid कहाँ used होता है, resins, अब resins क्या होता है, resins की density बहुत ज्यादा होती है, resin कैसे होता है, थोड़े से liquid भी होंगे, थोड़े से solid मतलब उनकी density in short बहुत ज्यादा होती है, so wetting agent क्या होता है, wetting agent ऐसा chemical होता है, strength, जिसे हम अगर किसी चीज़ पर डालते हैं, किसी, जैसे कि हम resins पर ही डाल दे रहे हैं, strength, तो resins क्या हो जाएगा, थोड़ा सा spread हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा और liquid बन जाएगा, strength, उसे हम क्या बोलते है, wetting agent बोलते है, तो fumaric acid क्या होता है, strength, as a wetting agent है, अगर हम उसे resins में डाल देंगे, तो वो क्या करेगा, as a wetting agent काम करेगा, strength, तो fumaric acid है, strength हो कैसा है, वो as a wetting agent काम करेगा, strength, and gluconic acid हैना, medicine for solubility of CA2+, और gluconic acid का use का है, gluconic acid भी एक organic acid है, strength, तो इनका use है, medicines बनाने में यूज़ करते हैं, medicines productions में यूज़ करके, क्यों करते हैं, क्योंकि वो CA2+, का solubility क्या कर सकते, उसे solub कर सकते, उसे घुला सके, CA2+, को क्या कर सकते, घुला सके, मतलब उसमें soluble बना सके, उसे medicines में, so इसलिए हम वहाँ gluconic acid का use करते हैं, so ये सब कुछ यूज़ स्ट्वेंट्स फिमेरिक acid के, साइटरिक acids के, और gluconic acids के, तो gluconic acid आपको समझ किया, अब मैडिसिन बनाने में यूज़ करेंगे, ताकि मैडिसिन में, जो CA2+, का अमाउंट ही, वह अच्छे से solubile हो सके, इसलिए हम gluconic acid का इस्तिमाल करते हैं, हमारे medicines को, CA2+, को solubile बनाने के लिए, अब हम आगे देखते हैं, स्ट्रेंट्स, production of vitamins, अब microbes का क्या रोले, विटामिन्स के production, production of vitamins, स्ट्रेंट्स, अब हम देखेंगे, किस तरह से microbes का यूज़ करेंगे, हम विटामिन्स को produce करने के लिए, स्ट्रेंट्स, आप सभी को मालूम है कि कैसे हमारे बॉड़ी में, विटामिन्स का कितना बड़ा रोल होता है, अगर कोई भी विटामिन्स हमारे बॉड़ी में कम हो जाता है, तो हमें अलग-अलग टाइप्स की diseases होने लगती हैं, स्ट्रेंट्स, विटामिन्स का हमारे बॉड़ी में बहुत ही बड़ा रोल होता है, तो इसलिए हम देखेंगे कि विटामिन्स को किस तरह से हम produce करेंगे, कोन सा microbes यूज करके हम विटामिन्स को produce करने वाले हैं, So, vitamins are some organic nitrogenous compound which are capable of performing many life-sustaining functions inside our body So, vitamins क्या है? So, vitamins organic nitrogenous compound क्या है? Organic nitrogenous compound जो हमारे body के अंदर हमारी life से जुड़ी हुई हमें जिन्दा रखने के लिए functions करती है vitamins क्या करती है? स्ट्रेंद हमारे life से जुड़ी हुई हमें जिन्दा रखने के लिए अलग-अलग टाइप के हमारे बॉड़ी में क्या करती है, functions करती है, strengths, this compounds cannot be synthesized by human except vitamin D, तो ये vitamins जो होते हैं, जैसे vitamin A, vitamin B, vitamin C जो होते हैं, वो हमारे बॉड़ी में नहीं बनते हैं, जो हम खाते हैं, हमें उनसे वो vitamins मिलते हैं, बस हमारे बॉड़ी में vitamin D बनते हैं, तो हमें vitamins B बनाने की बहुत ज़्यादा जरूरत है, क्योंकि हमें vitamins का बहुत ही बड़ा importance हमारे life में होता है, strengths, and therefore they have to be supplied in small amount in a diet, so हमारे diets में vitamins का भी होना बहुत ज़्यादा important, क्योंकि vitamins हमारे life में, हमारे body में बहुत ही important role play करती हैं, इसलिए हमें vitamins को भी produce करना बहुत ज़्यादा importance है strengths, microbes are capable of synthesizing the vitamins and hence they can be successfully used for a commercial production of many of the vitamins, तो कुछ microbes and strengths वो बहुत सारे vitamins का production कर सकते हैं, कुछ vitamins का production कर सकते हैं, ऐसे कुछ microbes भी है, तो microbes को हम कैसे use कर सकते हैं, commercial level पे large scale of, large amount of vitamins को बनाने में हम क्या कर सकते हैं, और microbes का use कर सकते हैं, क्योंकि वो microbes उन vitamins को बनाने में क्या हैं, पूरी तरह से successful हैं strengths, so उन microbes का use हम क्या करेंगे, commercial productions को, commercial level पे करेंगे, so कुछ example दिये हैं, यहाँ पे जो कि vitamins हैं कुछ, जैसे कि thiamin vitamins strengths, riboflexin, pyrodoxin, folic acid, pentothenic acid, biotin, vitamin B2L, ascorbic acid, beta carotin, and ergosterol, तो यह कुछ type के vitamins हैं जो produce किये जाते हैं, bacteria, microbes का इस्तिमाल करके strengths, तो जो यहाँ पे beta carotin है, उसे pro vitamin A भी बोलते हैं, और यहाँ पे ergosterol है, उसे pro vitamin D भी बोलते हैं, यह competitive exams में, पूछ सकता है, आपको neat में भी यह पूछ सकता है strengths, so यह कुछ type के vitamins है, जो microbes का use करके हम produce करते हैं, इसका production हम microbes से use से बना सकते है strengths, so, आगे देखते हैं क्या है strengths, vitamins are manufactured by fermentation using different microbial sources as mentioned below, तो कुछ हमें vitamins दिये हैं, कुछ microbes दिये हैं, जो उन vitamins के productions के लिए use होते हैं, strengths, तो देख लेते हैं strengths, वो examples क्या है, so vitamins B2 है strengths, वो किस से बनेगा strengths, नियूरोस्पेरा गॉसिपी और एरिथोमयोशियम Sb, तो ये दो microbes का use करके हम vitamin B2 का production कर सकते हैं, vitamin B12 सबसे important जो vitamin है, स्ट्रोंड हो कैसे बनेगा, pseudomonas denitrificence, किस से बनेगा strengths, pseudomonas denitrificence से बनेगा, और vitamin C किस से बनेगा strengths, aspergillus niger से बनेगा, तो short notes आ सकते हैं strengths, productions और vitamins पे 2-3 marks के लिए short notes आ सकते हैं, और ये नाम भी आपको याद रख रहा है, कौन से vitamins के लिए कौन सा microbes use होगा, क्योंकि ये exam में कभी-कभी 2 marks के लिए पूछते हैं strengths, तो ये आपका था production of vitamins, so I hope आपको productions of vitamins, production of organic acids और productions of beverages आपको समझा होगा, आगे और भी industrial field में microbes का uses, जो हम next वीडियो में देखेंगे strengths, so इस वीडियो में इतना ही strengths, आपको ये पूरा ध्यान से देखना, और इन सब पे short notes आ सकते हैं strengths, और आए भी हैं, और ये सब नाम भी बहुत ही important strengths, ये सब नाम भी आपको ध्यान से पढ़ना है, और आए याद रखना है कि कौन से vitamins के लिए, कौन से organic के लिए, कौन से microbes use होंगे strengths, so thank you strengths, मिलते हैं अगले वीडियो में,